Jaigurudev friends, आपका मेरे चैनल JGD all craft में स्वागत है। आज हम इस तरह से पाँच नंबर की बड़ी प्यारी सी dress बनाएंगे। ये मैंने crochet से बनाई है। इस, इसके लिए मैंने बारह नंबर का crochet काम में लिया है और इसके अंदर मैंने तीन कलर यूज़ किए हैं, ये लाइट ग्रीन कलर, पिंक और वाइट कलर। इस तरह से मैंने ये तीन कलर से बनाया है। बेस इसका मैंने ग्रीन कलर से बनाया है और अपनी पिंक और वाइट कलर की पत्तियों से मैं डिजाइन बनाया है। फिर इसके अंदर मैंने इस तरह से तीन तीन मोती लगा के इसे पत्ती के अंदर से इस तरह से डेकोरेट किया। यहाँ पे भी मैंने वाइट कलर के मोती लगा के इसे डेकोरेट किया है। ये हमारे इस तरह के बारीक वाले मोती हैं। आप चाहें तो इसमें सिंपल भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो चलो हम ये dress बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले अपनी ग्रीन कलर की ऊन से अट्ठारह चैन बनाते हैं। अट्ठारह चैन बनाने के बाद इसके अंदर हम एक चैन और बनाएंगे और पहली चैन को स्किप कर देंगे और सभी चैन के अंदर हम एक एक सिंगल crochet बनाते हैं। तो सिंगल crochet बनाने के लिए crochet हुक में एक लूप को पीछे से लेते हैं और दो का एक कर देते हैं। इस तरह सभी चैन के अंदर मैं एक एक सिंगल crochet बना के अपनी ये रो कंप्लीट करती हूँ। इस तरह मैंने सभी चैन के अंदर एक एक सिंगल crochet बना के इसे कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ से अपनी चोली की फर्स्ट रो बनाएंगे। इस रो को हम अपनी चोली में काउंट नहीं करते हैं। शुरू में तीन चैन बनाती हूँ और सभी चैन के अंदर हमें दो दो डबल crochet बनाना है। पहली चैन में पहला डबल crochet हो गया। अब इसी चैन में यहाँ पे हम एक डबल crochet और बनाते हैं। तो हमारे एक ही चैन में दो डबल crochet हो गए। अगली चैन में एक ही चैन में हम दो बार डबल crochet बनाएंगे। तो सभी चैन के अंदर मैं एक ही चैन में दो दो बार डबल crochet बनाते इसके लास्ट में आती हूँ। तो लास्ट में हमारे इसके अंदर थर्टी सिक्स डबल crochet हो जाएंगे। इस तरह बनाते हुए मैंने सभी चैन के अंदर दो दो डबल crochet बना के अपनी इस रो को कंप्लीट कर लिया है। इसमें लास्ट में हमारे कुल थर्टी सिक्स डबल crochet हो गए। अब शुरू में हम तीन चैन बनाते हैं। ये हमारी चोली की सेकेंड रो है जिसमें हम पहली चैन में पहला डबल crochet हो गया। अब इसी चैन के अंदर हम एक डबल crochet और बनाते हैं। पहली चैन के अंदर हमारे दो डबल crochet हो गए। आगे की दो चैन के अंदर हम एक एक डबल crochet बनाएंगे। एक बार बनाया, उसी अगली चैन में हमने एक बार बनाया। फिर तीसरी चैन के अंदर हम एक ही चैन में दो बार डबल crochet बनाएंगे। इस तरह हर तीसरी चैन के अंदर हमें दो बार डबल crochet बनाना है। बीच की दो चैन में हमें एक एक डबल crochet बनाना है और तीसरी चैन में हमें दो दो डबल crochet बनाना है। इस तरह बनाते इसके लास्ट में आएंगे। हमें कुल इसके अंदर चौदह डबल crochet और बढ़ाने हैं, जिससे लास्ट में हमारे कुल इसके अंदर पचास डबल crochet हो जाएंगे। तो मैं ये रो कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह बनाते इसके लास्ट में आ गई हूँ। लास्ट वाली चैन के अंदर मैंने दो बार डबल crochet बना लिया। कुल इसके अंदर हमारे पचास डबल crochet हो गए। अब अपने इसमें थर्ड रो बनाएंगे हम। शुरू में तीन चैन बनाते हैं। पहली चैन में पहला डबल crochet हो गए। आगे की छः चैन के अंदर हम एक एक डबल crochet बनाएंगे, जो हमारे सात डबल crochet हमारे आगे के पार्ट के हो जाएंगे।
सात डबल क्रोशिया हमारे आगे के पार्ट के हो गए। अब आगे इसके अंदर हम ग्यारह चैन स्किप कर देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ग्यारह चैन स्किप करके बारहवीं चैन के अंदर हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो पीछे का पार्ट का एक डबल क्रोशिया तो हमारा हो गया है और तेरह डबल क्रोशिया और बना के कुल पीछे के पार्ट के हम चौदह डबल क्रोशिया कर लेंगे। चौदह, इस तरह पीछे के पार्ट के हमारे चौदह डबल क्रोशिया हो गए। अब हम वापस से ग्यारह चैन स्किप कर देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह चैन स्किप करके बारहवीं चैन के अंदर हम एक डबल क्रोशिया और बना लेंगे। अब आगे की हमारी छः चैन बची हैं। छः चैन के अंदर हम एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो हमारी दोनों बाजू बन गई और दूसरी तरफ हम इसमें सात डबल क्रोशिया बना के इसे कंप्लीट कर लेंगे। इधर भी सात डबल क्रोशिया बना के इसे कंप्लीट कर लिया है। हमारी दोनों बाजू बन गई है। अब इसके अंदर दो रो और निकालेंगे हम डबल क्रोशिया की। तो पहले शुरू में हम तीन चैन बनाते हैं और सभी चैन के अंदर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसमें तो इसमें कुल हमारे अट्ठाईस डबल क्रोशिया हैं। तो अट्ठाईस चैन के अंदर अट्ठाईस डबल क्रोशिया हो जाएंगे। इस तरह हमारी ये फोर्थ रो निकलेगी। फिर हम फिफ्थ रो बनाएंगे। तो फिफ्थ रो में सभी चैन के अंदर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह अट्ठाईस चैन के अंदर अट्ठाईस डबल क्रोशिया बनेंगे। तो ये मैं अपनी दोनों रो कंप्लीट करती हूँ। उसके बाद इसके अंदर हम अपना घेरा बनाएंगे। इस तरह मैंने अट्ठाईस चैन के अंदर अट्ठाईस डबल क्रोशिया बना लिए और हमारी ये चोली कंप्लीट हो गई। इसे यहाँ पे हम इसे स्लिप चैन से जोड़ देंगे। जो ऊपर की तीसरी चैन है उसमें एक, दो, तीन, ये तीसरी चैन इस चैन से इसे यहाँ स्लिप चैन से जोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम घेरा स्टार्ट करेंगे। तो शुरू में तीन चैन बनाते हैं। तीन चैन बनाने के बाद इसी चैन के अंदर हम एक डबल क्रोशिया और बनाते हैं। तो पहली चैन के अंदर हमारे दो डबल क्रोशिया हो गए। अगली चैन के अंदर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर अगली चैन के अंदर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमें एक चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया बनाना है। फिर उससे अगली चैन के अंदर हमें दो डबल क्रोशिया बनाना है। तो हर दूसरी चैन के अंदर हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। इस तरह हमारे एक चैन में हमने दो बनाया, फिर दूसरी में हमने एक बनाया, फिर उसे अगली में दो बनाया। तो बीच में हमें एक चैन के अंदर एक बनाना है और हर दूसरी चैन के अंदर हमें एक ही चैन में दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। इस तरह बनाते हुए अपने घेरे का ये फर्स्ट राउंड हम कंप्लीट करते हैं। हर दूसरी चैन में दो बार बनाएंगे। इस तरह बनाते हुए इसके लास्ट में आ गए। लास्ट में मैंने एक चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया बना लिया। शुरू में हमने दो डबल क्रोशिया बनाए थे, तब इसकी तीसरी चैन से या स्लिप चैन से जोड़ देंगे।
इससे हमने इसे स्लिप चैन से जोड़ लिया है। और फर्स्ट राउंड के अंदर हमने हर दूसरी चैन के अंदर दो दो बार डबल crochet बनाया था। तो इस तरह इसके अंदर हमारे कुल चौदह डबल crochet इंक्रीज हो गए। तो हमारे इसके अंदर अब बयालीस डबल crochet हो गए। अब यहाँ पे हम शुरू में तीन चैन बनाते हैं। तो पहला डबल crochet तो हमारा ये हो गया। आगे हमारे दो डबल crochet हैं जो हमने एक ही चैन में बनाए थे। तो इनके अंदर हम दो के अंदर दो फ्रंट पोस्ट बनाते हैं। पहले के अंदर पहला बनाया, फिर दूसरे के अंदर हमने दूसरा फ्रंट पोस्ट बनाया। इससे हमने दो के अंदर दो फ्रंट पोस्ट बना लिए, फिर हमारा पहला डबल crochet आ गया। तो इसके दोनों तरफ दो चैन है, एक चैन ये रही, एक ये। तो इन दोनों चैन के अंदर हम एक डबल crochet बनाया, दूसरी चैन के अंदर एक और बनाया। तो हमारी दो चैन के अंदर दो डबल crochet हो गए। फिर आगे हमारे दो फ्रंट पोस्ट आ गए जो एक ही चैन के अंदर हमने बनाए थे। इसके अंदर पहला फ्रंट पोस्ट बनाया हमने, फिर इसके ऊपर हमने दूसरा फ्रंट पोस्ट बनाया। फिर आगे हमारी एक डबल crochet आ गया, तो उसके ऊपर हम दो डबल crochet बना लेंगे। तो जहाँ पे हमने एक डबल crochet बनाया था वहाँ पे तो हमारे दो डबल crochet बन जाएंगे, और जहाँ पे हमने एक ही चैन में दो बार डबल crochet बनाया था वहाँ पे हमारे दो फ्रंट पोस्ट बन जाएंगे। तो इस तरह बनाते इसके लास्ट में आऊँगी, बीच में हमें दो डबल crochet बनाने हैं और फिर हमें दो डबल crochet के ऊपर दो फ्रंट पोस्ट बनाने हैं जो हमने एक ही चैन में दो बार डबल crochet बनाए थे। इनके अंदर तो फ्रंट पोस्ट बनेगा, और जो बीच में हमारा एक डबल crochet उसके दोनों तरफ हम इस तरह से एक एक डबल crochet बनाएंगे। तो एक डबल crochet के ऊपर तो दो डबल crochet हो गए, और फ्रंट पोस्ट के ऊपर हमारे सॉरी दो डबल crochet के ऊपर हमारे दो फ्रंट पोस्ट हो गए। इससे बनाते इसके लास्ट में आ गए। लास्ट में मैंने यहाँ पे दो फ्रंट पोस्ट बना लिए, हमारी एक चैन बची है, यहाँ पे हम एक डबल crochet बना लें। तो बीच में हमारे दो डबल crochet हो गए। और इसे यहाँ पे तीसरी चैन से इसे स्लिप चैन से जोड़ देंगे। इस तरह हमारा ये सेकंड राउंड भी कंप्लीट होता है। अब अपना हम थर्ड राउंड शुरू करेंगे। इसके अंदर हमारे चौदह जगह के ऊपर फ्रंट पोस्ट बनते हैं। जो हमने जो हमने दो दो फ्रंट पोस्ट बनाए हैं वो चौदह जगह पे बनते हैं हमारे, और बीच में हमारे चौदह डबल crochet बढ़ गए। अब वापस से हम फ्रंट पोस्ट के ऊपर शुरू में तीन चैन बनाते हैं यहाँ पे। अब हम अपना तीसरा राउंड शुरू करते हैं। शुरू में तीन चैन बनाते हैं, तो एक के पहली चैन के ऊपर पहला डबल crochet हो गया। दो फ्रंट पोस्ट के ऊपर हम दो फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। पहला बनाया हमने फ्रंट पोस्ट, दूसरा बनाया। अब हमारे बीच के अंदर हमारी दो डबल crochet थे, अब यहाँ पे हम तीन डबल crochet बना लेंगे।
बीच में हमारे अब दो की जगह तीन डबल क्रोशा हो जाएंगे। एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशा हो गए। फिर दो फ्रंट पोस्ट आ गए, तो फ्रंट पोस्ट पे फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और बीच में हमें तीन तीन डबल क्रोशा बनाना है। इस तरह हमारी ये थर्ड राउंड कंप्लीट होगा, जिसमें बीच में हमें तीन तीन, तीन चैन के अंदर तीन डबल क्रोशा बनाना है और दो फ्रंट पोस्ट के ऊपर हमें दो फ्रंट पोस्ट बनाते हैं। इस तरह बनाते हुए अपना ये थर्ड राउंड में कंप्लीट करती हूँ। इस तरह हमने अपने ये राउंड भी कंप्लीट कर लिया है। मैंने यहाँ पे दो डबल क्रोशा बना लिए हैं, दो चैन के अंदर एक हमने शुरू में बना लिया। अब यहाँ पे तीसरी चैन से इसे स्लिप चैन से हम जोड़ देंगे। शुरू में तीन चैन बनाएंगे। पहले चैन के अंदर पहला डबल क्रोशा हमारा हो गया। अब बीच में हमारे चार चार डबल क्रोशा हो जाएंगे। तब यहाँ पे हम फ्रंट पोस्ट बना लेंगे। फ्रंट पोस्ट के ऊपर हमें फ्रंट पोस्ट बनाना है और बीच में हमें तीन की जगह अब चार चार डबल क्रोशा बनाना है। तो एक, दो, तीन, चार, हमें चार चैन अलग से दिख जाती हैं और फ्रंट पोस्ट के ऊपर हमें फ्रंट पोस्ट बनाना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये हमारे दो फ्रंट पोस्ट हैं। अब इसके पास में एक चैन, दो, तीन और चार, इन चार चैन के अंदर हमें चार डबल क्रोशा बनाना है। फ्रंट पोस्ट पे हमें फ्रंट पोस्ट बनाते हैं। इस तरह बनाते हुए अपनी ये रो भी कंप्लीट करती हूँ मैं। इस तरह हमारा ये राउंड भी कंप्लीट हो गया है। अब तक हमारे कुल इसके अंदर चार राउंड निकल गए। पहले राउंड के अंदर हमने एक डबल क्रोशा बनाया था, दूसरे के अंदर दो डबल क्रोशा, फिर एक डबल क्रोशा। दूसरे राउंड के अंदर हमने दो फ्रंट पोस्ट बनाए और बीच में हमने दो दो डबल क्रोशा बनाए। तीसरे राउंड के अंदर हम दो फ्रंट पोस्ट, बीच में तीन डबल क्रोशा। चौथे राउंड के अंदर हमने दो फ्रंट पोस्ट और चार डबल क्रोशा। अब हमारा पांचवा राउंड आ गया है। इसके अंदर शुरू में हम तीन चैन बनाते हैं और दो फ्रंट पोस्ट के ऊपर दो फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इस बार बीच में हमारे अब पाँच पाँच डबल क्रोशा हो जाएंगे। दो फ्रंट पोस्ट बना लिए, बीच में हमारे पांच डबल क्रोशा हो जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रोशा हो गए। फिर हमारे दो फ्रंट पोस्ट बनेंगे। इस तरह से हमारा ये राउंड भी कंप्लीट होता है। इस तरह हमारा ये राउंड भी कंप्लीट होता है। बीच में जितने हमारे डबल क्रोशा हैं उतना ही हमारे राउंड बनते हैं। तो हमारे बीच में पांच डबल क्रोशा हैं तो हमारे पांचवा राउंड कंप्लीट हो गया। अब अपना छठा राउंड कंप्लीट करेंगे। तो शुरू में तीन चैन बनाते हैं, दो फ्रंट पोस्ट के ऊपर दो फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इस बार बीच में हमारे अब छः डबल क्रोशा हो जाएंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः डबल crochet हो जाएंगे और फ्रंट पोस्ट के ऊपर हमारा फ्रंट पोस्ट हो जाएगा। तो ये राउंड में कंप्लीट करती हूँ। इससे हमने ये राउंड भी कंप्लीट कर लिया है। बीच में हमारे अब छः छः डबल crochet हैं और अगले राउंड में हमारे इसके अंदर सात सात डबल crochet हो जाएंगे। तो शुरू में तीन चैन बनाते हैं और फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और बीच में हमारे अब सात सात डबल crochet हो जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। फिर फ्रंट पोस्ट के ऊपर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इस तरह बनाते अपना ये राउंड भी कंप्लीट करती हूँ मैं। इस तरह हमने अपना ये लास्ट राउंड भी कंप्लीट कर लिया है। तो कुल इसके अंदर हमारे सात राउंड निकले। अब चाहें तो आप अपनी उनको यहाँ कट भी कर सकते हैं या फिर इसी उनको यहीं छोड़ के नोट लगा देंगे, क्योंकि आगे हमें इसी ऊन से वर्क करना है। इस तरह इसके अंदर मैं दो कलर से अपना वर्क करूँगी, एक पिंक कलर से और एक अपनी वाइट कलर से। तो पहले पिंक कलर की ऊन को मैं ज्वाइन कर लेती हूँ। सबसे पहले अपनी पिंक कलर की ऊन लेती हूँ और जो हमारा फ्रंट पोस्ट है इसके सेंटर में से ऊन को मैं ज्वाइन कर लेते हैं। और यहाँ पे शुरू में मैं तीन चैन बनाती हूँ। एक, दो, तीन चैन। तीन चैन बनाने के बाद इसी जगह पे इसके अंदर हम एक डबल crochet बनाते हैं। तो हमारे यहाँ पे दो डबल crochet हो गए। फिर यहाँ पे हम एक चैन बनाते हैं। एक चैन बनाने के बाद जो हमारा हमने डबल crochet बनाया इसके अंदर हम वर्क करेंगे। तो थोड़ा सा उनको इस तरह से अपने इस लूप को थोड़ा बड़ा ले लेंगे। इस तरह से एक अपने crochet पे लूप लेंगे और अपने डबल crochet के अंदर से इस तरह से इसके अंदर हम फाइव टाइम्स लेंगे। एक, दो, एक बार ऊपर से लेते हैं, फिर इसके अंदर से तीन, चार, पाँच, पाँच बार लेंगे। पाँच बार लेने के बाद इसको इस तरह से हम दो दो लूप निकालेंगे एक साथ, इस तरह से एक निकाला एक बार दो लूप हमने। आप इस तरह से देख लें पहले दो लूप और फिर निकाल लें। दो बार निकाला, तीन बार, चार बार और ये हमारे पांच बार। लास्ट के तीनों लूप को हम एक साथ कर देंगे। इस तरह से हमारी एक पत्ती सी बन गई। अब इसे यहीं की यहीं टर्न कर लेंगे हम। फिर अपने लूप को लेंगे और जो अब इधर वाला डबल crochet है इसके अंदर हम सात बार लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात को इस तरह से फैला लेंगे और फिर दो दो लूप को एक साथ निकालेंगे इस तरह से। शुरू के दो लूप को निकाला हमने, फिर दोबारा निकालेंगे दो लूप को, इस तरह से दो दो लूप को निकालते जाएंगे और हमारे इस तरह से वर्क को बनाते जाएंगे। बस हमें दो दो लूप इस तरह से आप अलग से देख लें, फिर निकाल लें। लास्ट में दो लूप को हम एक साथ बना, इस तरह हमारी एक पान की शेप बन गई। अब इसे इस तरह से टर्न कर लेंगे। अब यहाँ पे बीच में हमारे सात डबल क्रोशा है, तो हम इसमें शुरू में एक दो तीन डबल क्रोशा छोड़ के चौथे डबल क्रोशा के अंदर इसे यहाँ पे स्लिप चैन से इस तरह से जोड़ देंगे। इस तरह से हमारी ये कि पान की शेप बन गई है। अब यहाँ पे अपना हम सेकंड कलर ज्वाइन करेंगे, जो हमारा वाइट कलर है। इसे मैंने खोल लिया यहाँ से, जहाँ से मैंने ज्वाइन किया था, क्योंकि यहाँ पे हम इसे वाइट कलर से ज्वाइन करेंगे। तो एक दो तीन डबल क्रोशा छोड़ के चौथी डबल क्रोशा की चैन के अंदर हम इसे यहाँ पे पिंक ऊन को इस तरह से पीछे ले जाएंगे और वाइट ऊन से यहाँ पे हम इसे यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे इस तरह से। आप चाहें तो इसे नॉट लगा के भी कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ इसे स्लिप चैन से हम ज्वाइन कर देंगे और अपनी दोनों उनको इस तरह से हम खींच लेंगे, तो हमारा ये बिल्कुल फिनिशिंग से हो जाता है। अब अपनी वाइट कलर की ऊन को इस तरह से लेंगे और यहाँ पे हम शुरू में तीन चैन बनाते हैं। एक चैन बनाई, दो, तीन, तीन चैन बनाई। अब इसी जगह पे हम इसके अंदर एक डबल क्रोशा बनाते हैं, फिर एक चैन बनाएंगे और जिस तरह से हमने ये वाली पत्ती बनाई थी उसी तरह से बनाएंगे। थोड़ा सा उनको लूज लेंगे लूप को और फिर पहले वाले लूप के अंदर, पहले डबल क्रोशा के अंदर में पांच बार बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच बार बनाने के बाद इस तरह से अपने सभी लूप को हम बराबर कर लेंगे। फिर दो दो लूप करके हम निकाल देंगे इसमें। एक बार निकाला हमने, दो बार निकाला, तीन, चार, पाँच और लास्ट के दो लूप। फिर इसे इस तरह से घुमा लेंगे। घुमाने के बाद एक लूप लेंगे और जो हमारा दूसरा डबल crochet है, इस डबल crochet के अंदर यहाँ पे हम इसमें सात बार लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात बार लेने के बाद अपने लूप को इस तरह से बराबर कर लेंगे सभी को। फिर दो दो लूप एक साथ निकाल देंगे। एक बार निकाला हमने, दो बार, तीन, चार, पाँच, छ, सात, लास्ट के दो लूप लेंगे। फिर अपने वर्क को घुमा लेंगे हम और जो हमारा फ्रंट पोस्ट है उसके सेंटर में से यहाँ पे हम सॉरी वाइट कलर की ऊन से ना, वाइट कलर की ऊन को यहाँ छोड़ देंगे। अब अपने हम पिंक कलर की ऊन लेंगे और सेंटर में से यहाँ पे स्लिप चैन से हम इसे जोड़ देंगे। फिर अपनी ऊन को हम इस तरह से दोनों ऊन को बिल्कुल फिनिशिंग से खींच लेंगे और इस तरह हमारा एक ये दो पान बन गए। अब सभी फ्रंट पोस्ट के बीच में इस तरह से मैं दो दो पत्ती ये पान की बना के ले आती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो सभी जगह मैं ये इस तरह से पहले पिंक की बनाऊंगी, फिर वाइट की, फिर पिंक की, फिर वाइट की, इस तरह बना के इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इससे मैंने अपने सभी पत्तियों को कंप्लीट करके अपने लास्ट में आ गई हूँ। मैंने अपनी उनको कट कर दिया। यहाँ पे वाइट कलर की पत्ती को मैंने कंप्लीट कर लिया है और जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था पिंक कलर वाले पत्ती से, वहीं से इसे यहाँ स्लिप चैन से जोड़ के अपनी ऊन को हम फिनिशिंग से पीछे की तरफ एडजस्ट कर देते हैं। इस तरह से फिनिशिंग पीछे की तरफ एडजस्ट कर देंगे। अब इसके ऊपर अपने जो हमने ये पत्तियाँ बनाई थी इसके चारों तरफ हम ऊपर की तरफ इसमें एक बॉर्डर के रो बनाएंगे जो अपने बेस कलर से बनाएंगे। तो बेस कलर हमारा यहाँ पे ज्वाइन है और सभी थ्रेड को हम बिल्कुल फिनिशिंग से एडजस्ट कर देंगे। तो बेस कलर हमारा यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं जहाँ पे अपने जहाँ पे हम अपना डबल crochet बनाते हैं वहाँ पे यहाँ पे एक इस तरह से अपने बेस कलर से एक लूप ले लेंगे और यहाँ पे हम इसे शुरू में चार चैन बनाते हैं। एक, दो, तीन, चार। चार चैन बनाने के बाद जो ऊपर की तरफ हमारी पत्तियों के ऊपर ये जहाँ पे हम दो का एक करते हैं उन सभी पत्तियों के ऊपर इस तरह से दो दो लूप लेते हैं हम और यहाँ पे एक एक सिंगल crochet करते जाते हैं।
सभी लूप के ऊपर हम यहाँ पे एक एक सिंगल crochet करते हैं इस तरह से। ये हमारे ऊपर की तरफ जो हमारी सात हम लूप बनाते हैं वो आता है, तो यहाँ पे हमारे सात बार सिंगल crochet होता है। तो आप इसे देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सातवां सिंगल crochet यहाँ पे होगा हमारा। इस तरह से हम ये सात सिंगल crochet का सात सिंगल crochet करने के बाद जहाँ से हमने इसे ज्वाइन करते हैं वहाँ से इसे एक सिंगल crochet से हम इसे इस तरह से ज्वाइन कर देते हैं। ये हमारा एक ज्वाइन हो गया। फिर यहाँ पे हम शुरू में एक दो तीन चार, चार चेन बनाते हैं। फिर आगे का जो हमारा ये वाइट वाला के ऊपर जो लूप है इसके ऊपर यहाँ पे हम एक सिंगल crochet बनाते हैं। फिर अगले के ऊपर एक सिंगल crochet बनाते हैं। इस तरह से हम इसके चारों तरफ बॉर्डर बनाएंगे। ऊपर की तरफ तो यहाँ पे हम एक एक सिंगल crochet बनाएंगे। स्टार्ट करेंगे वहाँ पे हम चार चैन बनाते हैं और जहाँ से हम इसे लास्ट तक ले जाते हैं कोने में, वहाँ इसे नीचे की तरफ इसे एक सिंगल crochet से हम ज्वाइन कर देते हैं। अब इसके लास्ट वाला आ गया, तो लास्ट वाले में यहाँ पे एक इस तरह से एक इस ये ऊन तो हमारी एडजस्ट हो जाएगी। यहाँ पे लास्ट वाला है, यहाँ पे इस तरह से लेके इसमें एक सिंगल crochet बना देते हैं। और सिंगल crochet बनाने पर जहाँ से हमने इसे ज्वाइन किया था वहाँ से हम इसे एक बेस से जहाँ से हम सिंगल crochet से इसे ज्वाइन कर देते हैं यहाँ पे। फिर चार चैन बनाते हैं, फिर सभी जगह एक एक सिंगल crochet बनाते हैं। इस तरह बनाते हैं इसके सभी पत्तियों के ऊपर मैं इस तरह से बॉर्डर बना के इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह मैंने अपने सभी जगह अपने बॉर्डर बना के इसे कंप्लीट कर लिया अपनी dress को। तो बनने के बाद हमारी dress इस तरह की हो गई। अब जो हमारी ये चोली है इसके ऊपर हम अपने वाइट कलर से या पिंक कलर से किसी भी ऊन से आप इसके ऊपर बॉर्डर बना लेंगे। तो मैं इसके ऊपर वाइट कलर से बॉर्डर बनाती हूँ। जहाँ से हमारा पहला डबल crochet है, यहाँ पे इसके अंदर हमें एक, इसके अंदर जो हमारी चैन है इसके अंदर यहाँ पे एक लूप लेते हैं अपने वाइट कलर की ऊन से हम।
फिर यहाँ पे एक चैन बनाएंगे हम लूप लेने के बाद। फिर अगली चैन है उसके अंदर हम एक, हमें अलग से चैन दिखती है, इसके अंदर एक सिंगल crochet बनाएंगे हम। फिर उससे अगले के अंदर एक सिंगल crochet बनाएंगे हम। फिर आगे हमारी जो चैन है उसके अंदर सिंगल crochet बनाएंगे। जिस तरह से हम हर चोली के अंदर अपना बॉर्डर बनाते हैं उसी तरह से इसके अंदर मैं चोली के अंदर और इसकी बाजू के अंदर बॉर्डर बना के इसे कंप्लीट कर लूँगी। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इससे मैंने अपनी ड्रेस के आगे की तरफ और दोनों बाजू के ऊपर बॉर्डर बना के इसे कंप्लीट कर लिया है और साथ में मैंने अपनी ड्रेस को पूरी को डेकोरेट भी कर लिया। मैंने जो ये पत्तियाँ बनाई थी उन पत्तियों के बीच में यहाँ पे मैंने इस तरह से ये तीन तीन मोती लगाए हैं। मैंने इस तरह से ये मोती लिए हैं। एक मैंने ये पिंक कलर की शेड में, डार्क पिंक है, और एक वाइट कलर की शेड में, इस तरह से दो कलर के मैंने मोती लिए। पिंक कलर की पत्ती के अंदर तो हमने वाइट कलर के लगाए हैं और वाइट कलर की पत्ती के अंदर हमने पिंक कलर के तीन तीन मोती लगाए हैं। तो मैं आपको एक पत्ती मेरी बाकी है उसमें बताती हूँ। ये पिंक वाली पत्ती है, इसके अंदर मैंने नहीं लगाए। तो यहाँ पे इस तरह से अपनी सुई को यहाँ पे लाएंगे हम और तीन वाइट वाले मोती लेती हूँ मैं। आप चाहें तो इसे सिंपल भी रख सकते हैं या आपके पास जो भी मोती अवेलेबल हो उस हिसाब से उसे डेकोरेट कर सकते हैं। फिर इसे इस तरह से डालेंगे यहाँ पे और हल्का सा वापस इसे यहाँ पे थोड़ा सा खींच के हम इसमें लगा देंगे, जिससे हमारे सारे मोती बिल्कुल फिनिशिंग से एडजस्ट हो जाता है। इस तरह से हमारे तीन मोती यहाँ पे लग गए। अभी मैं पीछे नोट लगा के इसे इस तरह से नोट लगा दूँ और अपनी धागे को मैं कट कर देती हूँ। सभी जगह अपनी पत्तियों के अंदर इस तरह से तीन तीन मोती लगा के इसे कंप्लीट कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे भी जो हमने अपने फ्रंट पोस्ट बनाए थे दो दो, उनके बीच में भी मैंने अपने ये वाइट वाले मोती लगाए। तो ये मैंने चिपकाए हैं, ये इसे सुई धागे से नहीं लगाए। तो फैब्रिक ग्लू से मैंने इस तरह से यहाँ पे जो हमारा इस तरह से गैप रहता है, इस गैप के अंदर यहाँ पे हम दो तीन चार पाँच छः, छः जगह इस तरह से फैब्रिक ग्लू लगा के अपने एक एक मोती को इसके अंदर लगा देती हूँ। ये आपके ऊपर है, आप लगाना चाहें तो लगा लें, आप नहीं चाहें तो आप इसे सिंपल भी रख सकते हैं। आप चाहें तो इसे सुई धागे से भी लगा सकते हैं। मैंने इसे फैब्रिक ग्लू से लगाया है। इस तरह से हमारी ड्रेस कंप्लीट हो जाती है, जो बनने के बाद बहुत प्यारी लगती है। अगर आपको मेरी ड्रेस की डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.